नागरिक्ता संसोधन एक्ट से केथल जिले के पोलड और खड़कड़ा गाम में रहने वाले पाकिस्तान के हिंदू परवारों में भी खुशी की लहर दोड़ गई है इन परवारों ने जिले के भाजपा नेताओं को धन्यवाद करें के लिए अमंतृत किया पार्टी के हमारे से भी बदादिकारी वहाँ पर जा रहे हैं आजनीय परणामंत्री का वो धन्यवाद और घ्री मंत्री जी का अमिस्थाजी का धन्यवाद करने के लिए उनकी एक खुसी और उनको एक नई जिंद्गी देने का काम प्रताडिक थे कि वापिस पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे और उनकी को सुरक्षा देना जब वो एक सरनार्थी के रुप में जब उनको प्रत्याचाह हुए वो हिंदूस्तान के अंदर आए देखिए अभी तो जो यह भी पास हुआ है उसके अंदर यह बात कही गई है कि अगर किसी के पास कुछ डॉकुमेंट भी नहीं है तब भी उसको वो फारम अपलाई करे उसको नागरिक इस देश का बनाया जाएगा प्रन्तु काफी नंबे समय से यहां पर रह रहे हैं उनको यहां की नागरिक्ता नहीं है अभी उनके बीच में जाएगे नायव सैनी ने का कि नागरिक तासन शोधन बिल्ट का भारत के किसी भी धरम के नागरिक पर कोई असर नहीं होगा विपक्स इस कनून को लेकर देश में भरम का महोल पैदा करने की कोशिश कर रहा है इस बिल से किसी भी विप्ति को हिंदूस्तान के चाहे हिंदू है, मुसलिम है, किसी प्रकार की कोई भी इस बिल से दिक्कत नहीं है जो सरणार थी, दूसरे देशों से प्रताड़ी थे, वहाँ पर वो अलपसंखिट थे, वहाँ की सरकारे उनकी सुरक्षा नहीं कर पाई अपमानित किया गया और अपने धर्म को बचाने के लिए वो हिंदुस्तान के अंदर आये ऐसे कोड़ों सरनार्थियों को देश के यसस्वी परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने भारत के ग्रीम मंतरी अमिल्साह जी ने लोकसभा में इस बिल के माध्यम से उनको नार्गित् प्रंतु कुछ विकपक्सी दल जिनके पास कोई मुद्दा से नहीं है मुद्दा नहीं बचा वो देश के अंदर एक खराब महल खड़ा वो कर रहे हैं प्रंतु इससे किसी भी देश के नार्गित को किसी परकार की कोई दिक्कत नहीं है नार्गित्ता अधिनियम संसोदन दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर कर दे नार्गित्ता संशोदन बिल के बारे में दो पोशब भी कमेंट बॉक्स में जिरूर छोड़ दे हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकोन को दबा दे ताकि हमारे हर एक ने वीडियो की जानकरी सबसे पहले आपको मिल सके धन्यवाद